नमस्कार स्रिपोस्ट में आपका स्वागत है मिस्तिहा भारती आपके साथ राजरीती में उट किसोर बैठेगा किसी को इस बात का अंदाजा नहीं रहता है आपको वतादे कि लोग कहते हैं राजरीती अफसर का खेल है जी हाँ पश्विम मंगाल में टीमसी की जीत के बाद विरोधी दलों का होसला बुलंद हुआ है होसला बुलंद तो उन पार्टियों का भी हुआ है जो किसी न किसी मजबूरी से बीजेपी के साथ मिलकर राज्यों में सरकार चला रहे हैं ऐसा ही प्रदेश बिहार है जहां सीयन तो नितीश कुमार है लेकिन बीजेपी की सहयोग से नितीश कुमार की 26 समाजवादी नेता की रही वे बीजेपी के कटर राष्टबाद का समर्थन नहीं करते लेकिन सत्ता में बने रहने की मजबूरी कहिए या फिर सत्ता से लालू परिवार को अलग रखने का हट नितीश कुमार को बीजेपी के साथ सरकार में रहने को मजबूर करता है नितीश कुमार ने हाल में ही हुए दूसरे राजियों के विधानसवा चुनाब में छेत्रिये दलों के जीत पर बढ़ाई दी है नितीश ने सोसल मीडिया पर चार पोस्ट किये इसे बीजेपी को असम और पुंडुचेरी के लिए बढ़ाई दी लेकिन केरल और तामिल नाडू के मुख्यमंतरी को यह जाता आया कि उनसे रिस्ते बहुत प्रगाठ है वहीं बंगाल में जीत के लिए ममतब अनरजी को बढ़ाई ना देते हुए नितीश कुमार ने टीमसी को बढ़ाई दी इन चार बढ़ाईयों के अलग-अलग माईन आपको दादे की जानकार मानते हैं कि यह बयान आने वाले दिनों में राग्यूति घटना करण की तरफ इशारा करता है नितीश कुमार की छबी देश में अलग रही है उन पर बीजेपी के राष्टवात का रंग नहीं चड़ा है ऐसे में इस बयान को देखा जाये तो नितीश कुमार ने यह साबित कर दिया है कि छेत्रिये पार्टियों में वे एक मात्र चेहरा है जिसको लेकर सभी आगे उन्हें पता है कि यदि कोई नितीश कुमार को टकर दे सकता है तो वो है ममता बैनर जी ऐसे में यदि 2024 के लिए कोई फ्रंट तैयार हो तो नितीश कुमार उसके चेहरा बने इसकी तैयारी है राज़नितिक जानकारों की मानों तो NDA में नितीश कुमार कमफर्टेबल उस नहीं कर रहे हैं गाहे बगाहे उनके सामने यहां जता दिया जाता है कि वे बीजेपी की बदोलत सीम की कुरसी पर बैठे हैं ऐसे में कभी PM मेटेरियल रह चुके नितीश कुमार एक बार फिर से पुरे देश की छेत्रिये पार्टियों को एक जूट कर सकते हैं इनकी इस मुहिम में साथ उन दलों का मिलेगा जो बीजेपी विरोध की राजनीती करते हैं पंजाब, महरास्ट, जारखन, तामिल नाडू, केरल, पफ्षि मंगा, सहित वे छेत्रिये दल जो कही सकता में नहीं लेकिन अपने राज्य में मजबूत पकर रखते हैं वे नितीश इधर आरजेडी सुप्रीमो लालू कुसाद यादब का जेल से बाहर आना सभी छेत्रिये दलों के लिए संजीवनी है, लालू यादब की राजनीती बीजेपी विरोधी रही है, बहार में अपने पुत्र देजस्पी यादब को अस्थापित करने को लेकर के लालू खुल कर दाओ खेलेंगे, लालू ही थे कि 2013 में जब नितीश कुमार ने इस्तिफा दिया तो बाहर से समर्थन दे जदियू को सक्ता में रखा था, और 2015 में जदियू और आरजेडी ने मिलकर बीजेपी को विपक्ष में धकेल दिया था, ऐसे में यदि लालू यादब की चली तो आरजेडी फिर से सत्ता के गलियारे में पहुँचने में काम्याब होगा, वसरते की नितेश कुमार की महतवकान छादेश की राजनिती करने की हो जाए, बंगाल जुनाप की जिस तरह से नतीजे सामने आए हैं, ऐसे में अब बिहार में भी इसका असर देखने को मिल सकता ह अगर आपको ये ख़वर अच्छी लगी हो तो हमारे चानल को जरूर सब्सक्राइब कीजेगा, फेस्गूप पेच को भी लाइक और फॉलो कीजेगा धने बाद